29 जून की दोपैर 12 बज कर 13 मिट पर बुद्ध ग्रह मितून रासी से निकल कर करक रासी में प्रवेश करेंगे तो वहीं रात को सनी ग्रह अपनी ही मूल क्रिकोनी रासी में वक्रिय हो जाएंगे सनि और बुद्ध के कारण रडaster योग बनने के कारण लोगों को बहुत सी परशानियों का सामना करना पड़ेगा सनि और बुद्ध के इस योग से बहुत सी राशियां प्रभावित होंगी इन सबी की जानकारी करने के लिए हमने हद्वार के पर सिर जोतिस आचारिये अगर चोटे ग्रहा जो जो इसे सूर्या है चंद्रमा है बुद्ध है शुक्र है यदि ये ग्रहा जो ऐस्थ होते हैं किया क्या कोई विशेस तो अजब होते हैं इसकी समापन होगा 19 नुवंबर 2024 को अर्थात इस समय के लिए शनी वकर्गती को महीं गती करते रहें तो जब कोईерш है वक्रग्र गती को प्राफ़ अर्थात जब कोई महकूर हो जाते हैं अर्थात प्रक्ष्ट्वी के ओपर विशेश जो है नकरात्मक जो एनर्जी है उसको प्रभाविक करते हैं जो सनी जो ग्रहा है भी सुरूप से वो प्रजातंत्र का डेमोक्रेसी का ग्रहा मना जाता है दलित जो रायिती है उस शनी पे डिपेंड करती है इसके साथ साथ जो मोसम के उपर देखने का प्रभाव है वो शनी के तरह देखने में आता है। कहा जाता है कि जब शनी वक्री होते हैं और बरसाथ के मोसम में होते हैं तो काफी समय जो है वो बरसाथ के अंदर चेंजे जाते हैं, बहुत के बारिश आती हैं, अंधी के साथ चलती हैं, बादल पड़ जाते हैं, कहीं बाते देखने मिलती हैं, अकाल मत्वी जादे होती हैं, और तहाँ इस समय लोगों को जो है, बचकर जो है, यात्रा करनी चाहिए, क्योंकि नॉम्बर तक ही रहेंगे, क देशों में जहां पर आस्ट्रिया के अन्देरा एलक्षन है, और कहीं देशों में एलक्षन है, वहाँ पर सफ़्ता परिवटने योग बनता है, हमारे हिंदुस्तान के अंदर जो डेमोक्रेसी का जो टेंपल है, मंदिर है, उससे संसत वो बोलते हैं, वहाँ पर हमारे को काफी ऐसी उतेजना देखने हो मिल सकती है, ऐसी जो बाते हैं, वो सुन्ज को मिल सकती है, देखने हो मिल सकती है, जो आज से पहरे ना होई है, अर्थात ये शनी जो है काफी परिशान योग बनाएंगे ताहत बुद्ध से शनी आठ्वे होंगे शनी से बुद्ध जो है वो छटे होंगे जब बुद्ध का और शनी का सराटक योग होता है एक बहुत चंचल रहा है जल्दी चलने वाला एक बहुत दिमाग रहा है जो है चलने वाला जब इनका सराटक योग बनत कर राशी जिनके उपर साड़े साथी चल रही है वो एक ती विशेश रूप से ध्यान रखें और सभल कर कदम उठाएं ऐसा कोई कारण करें जिससे आपकी जीवन में रिस्क हो सकता हो इसमें जो है सूरी की राशी भी कंब राशी और मकर राशी है जिनका लगन कुम्ब और म मिठुन मैं जिनकी जन्मराशी जो कन्या नम रहें और इसमें जो कहा जाता है कि शनिवार को को ये वही समय है जो माम्रात काले किंदर तिर्याजनिका पक्षिपड़ा था यह 5 जुलाइए चनलने वाला है और 21-5 जुलाइए का समय जो हो विशेस कस्टकारी हो सकता है इस वक्त जो है जो लोग जो हैं जो इस राश्वें से पिडित हैं जिनकी राश्या उवेक्ति जो हम हनमान्चली सागा पाट करें विशेश रूप से सनीका दान करें और साथ में भैरो मंदिर जाएं भैरो मंदिर जाकर महां पर जो है भैरो का दिया जलाएं उनको उसको लाख लेका